चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन रीड करो। क्वेश्चन क्या कह रहा है, two masses M one and M two are attached to the ends of a string which passes over a pulley attached to the top of an inclined plane. The angle of inclination of the plane is theta, और उसकी वैल्यू दी हुई है, हाँ दिया हुआ है thirty degree. M one and M two की वैल्यू दिया हुआ है टेन और फाइव के जी, ये टेन के जी है, ये फाइव के जी है, नीचे फोर्स लगेगा फाइव जी और इधर कितना लगेगा, अगर ये थर्टी डिग्री है तो जनरली होता है एम जी साइन थीटा, तो एम की वैल्यू है टेन, जी की वैल्यू दिया है नहीं दिया है, तो हम टेन कंसिडर कर, हाँ दिया है तो है यहाँ पर, तो टेन कंसिडर कर लेते हैं। साइन थर्टी, साइन थर्टी की वैल्यू वन बाई टू होती है, hundred by two fifty newton का लेफ्ट साइड में लग रहा है, और ये इधर कितना लग रहा है, जी की वैल्यू टेन है, तो ये भी तो फिफ्टी न्यूटन हो गया। तो ऑब्जेक्ट रुका रहेगा, रेस्ट पे रहेगा, चलेगा ही नहीं, तो ये तो जीरो हो गया ना कंडीशन, क्योंकि इधर भी लेफ्ट साइड में भी फिफ्टी न्यूटन लग रहा है, नीचे भी फिफ्टी न्यूटन। It means जैसे अगर दोनों को हॉरिजॉन्टली अगर मैं प्लेस करूं एम वन एम टू, इधर भी फिफ्टी न्यूटन का लग रहा है, इधर भी फिफ्टी न्यूटन का लग रहा है, तो क्या ऑब्जेक्ट चलेगा, रेस्ट में रहेगा, क्योंकि दोनों का mass M one plus M two अगर है तो फिफ्टी न्यूटन का फोर्स इधर लग रहा है, फिफ्टी न्यूटन का फोर्स अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, तो क्या बॉडी मूव करेगी? अगर रेस्ट में है तो रेस्ट में ही रहेगी, अगर किसी कांस्टेंट स्पीड से चल रही है, मान लो पहले से चल रही थी तो उसी स्पीड से चलती रहेगी, यानी एक्सेलरेशन का वैल्यू क्या होगी, जीरो। कौन सा ऑप्शन सही है? डी वाला ऑप्शन ज्यादा अप्रोप्रिएट है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।